यूपी के महराज गंज जीला पंचायत की बैठक शनिवार को हंगामे की भेड चड़ गई बजट आवंटन को लेकर बीजेपी के ही दो विधायक आपस में भेड गए देखते ही देखते तू-तू-मैमे के मामले गंभीर होते दोनों विधायक में जम कर नुख जोख हो गई लेकिन वहां मौझूद दूसरे विधायकों ने दोनों विधायकों को किसी तरह शांत कराया दरसल शनिवार को जीला पंचायत सभागार में जीला पंचायत की बैठक थी बैठक में कई सदस्यों को इस बात पर एतराज था कि इस पष्ट शासन के आदेश के बावजूद मीटिंग में पदेन सदस्य के प्रतिनीधी बैठे हैं बैठकी शुरुवात में परिचे के दोरान मामला तब बढ़ गया जब फरेंदा से कॉंग्रेस विधायक विरेंदर चौधरी ने महराज गंज के सांसद और मंतरी प्रतिनीधी की रूप में बैठे जगदीश मिश्रा से उनका परिचे पूछ लिया इस बात को लिए जमकर हंगामा हुआ जिसके बाद भाजपा के वरिष्ट विधायक ग्यानेंदर सिंग ने हस्तक्षिप करते हुए मामला शांत कराया वहीं एक विवाद थमते ही दूसरा विवाद शुरू हो गया जब बजट के आवंटन को लेकर सीस्वा के विधायक प्रेम सागर पटेल ने कहा कि जीला पंचायत में यदि साथ करोड का बजट आता है तो अधिकांच वाड में सिर्फ 10 से 15 लाक दिया जाता है जबकि चहे प्रेटक में दोनों विधायकों के बीच जम कर गर्मा गर्मी और कहा सुनी शुरू हो गई नौबत मारपीट तक पहुँचने वाले थी लेकिन किसी तरह नौतन्वा विधायक रिशी त्रिपाथी ने बीच बचाओ कर विवाद को शांत कराया